Hello friends, SFTA India में आप लोग को स्वागत है। हम लोग जो लेबल आपको प्रोवाइड किया था वो लेबल आज मार्केट में कैसे काम हुआ, चलिए उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। और एक नया लेबल मैं आप लोग को प्रोवाइड करूंगा जो कल का रणनीति कैसे होगा Nifty और Bank Nifty के ऊपर, उसके ऊपर हम लोग डिस्कशन करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, आइए मेरे स्क्रीन के ऊपर आप एक बार नज़र दीजिए। कल मैं Nifty में कौन सा लेबल आपको दिया था, मैं यही लेबल दिया था कि Nifty एक बार उसका जोन के अंदर जाना चाहिए, यानी 9300 से लेकर यहाँ से Nifty ओपन होने के बाद एक बार 9300 से लेकर 9400 के बीच में जाना चाहिए। क्लियर है फ्रेंड्स? तो एक बार ये Nifty उसका जोन के अंदर जाने के बाद आइदर आपको 9400 को क्रॉस करेगा, अगर 9400 क्रॉस करेगा तो आपको बाय करना पड़ेगा, और 9300 को नीचे की तरफ क्रॉस करेगा तो आपको सेल करना पड़ेगा। यही बात मैं बोला था। मगर Nifty देखिए एक कंसोलिडेटेड स्टेज में काम किया, 100 पॉइंट का, 100 से 150 पॉइंट का दायरा में दिन भर ऐसे ही रहा, ना ऊपर की तरफ गया ना नीचे की तरफ गया। तो यानी हमारा जो जोन था 100 का 9300 से लेकर 9400 उसका बीच में नहीं गया, हमारा Nifty में कोई ट्रेड नहीं बना। अगर ये कंसोलिडेटेड स्टेज में जो भी ट्रेड करता उसका स्टॉप आउट होता। तो दोस्तों हमारा जो लेवल प्रोवाइड हुआ था आप लोग को, वो लेवल को Nifty नहीं गया, इसीलिए कोई ट्रेड आप लोग को नहीं मिला। चलिए दोस्तों, Nifty तो हो गया, Bank Nifty के ऊपर हम लोग चलते हैं। वही Bank Nifty का वही लेवल के बारे में हम लोग डिस्कशन करते हैं। Bank Nifty में आपको दो लेवल प्रोवाइड किया था फ्रेंड्स, आपको याद होगा। वो Bank Nifty का लेवल अभी भी मैं आप लोग को प्लॉट कर देता हूँ। एक 20,000 का लेवल प्रोवाइड किया था और एक five thousand five, nineteen thousand five hundred fifty का लेवल प्रोवाइड किया था। ये आपको बोला था कि Bank Nifty अगर एक बार आइदर गैप अप होके ये जोन के अंदर आके 20,000 को क्रॉस करेगा, आपको एक अच्छा मोमेंटम वहां से 400 पॉइंट का मिलेगा। और ये भी बताया था अगर Bank Nifty 19,550 के नीचे आएगा तो आपको एक सेल का अपॉर्चुनिटी मिलेगा, वो 300-400 पॉइंट नीचे की तरफ आएगा। मगर Bank Nifty ने सीधा जोन के अंदर गया। जब जोन के अंदर गया Bank Nifty, देखिए दोस्त यहाँ पे Bank Nifty जोन के अंदर गया और जोन के अंदर जाने के बाद वो सीधा five thousand, nineteen thousand five hundred fifty के नीचे यहाँ पे क्लोज हुआ, आप देख लीजिए।
यहाँ पे क्लोज हुआ। यहाँ पे क्लोज होने के बाद आपको मैं बताया था कि आपको सेलिंग करना है। अगर कोई आदमी ने सेल किया होगा, धीरे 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 उसका स्टॉप आउट भी नहीं हुआ, धीरे धीरे जो भी आपको 100-200 पॉइंट मिला आप लेके उसमें खुशी हो जाओ, क्योंकि Nifty Bank Nifty आज ऐसा लेवल में काम कर रहा था कि कोई उसमें मोमेंटम नहीं था, एक 200-300 पॉइंट का दायरे में चल रहा था। तो फ्रेंड्स, अगर Bank Nifty में कोई मेरा लेवल के ऊपर काम किया होगा, 100 से 150 पॉइंट ओनली मिला होगा। आज एक अच्छा ऐसा दिन है, किसी में भी Nifty Bank Nifty कोई ट्रेड नहीं है, कोई भी किया नहीं होगा, जो भी किया होगा 100-150 पॉइंट के अंदर। मेरा लेवल जो दिया था मैं आप लोग को, Nifty में तो लेवल आया नहीं, आपको कुछ काम नहीं होगा। तो Bank Nifty में आया था, 100 से 150 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ। जो भी हुआ उसके आप शांति में रहिए, मगर Nifty आज एक्सपायरी था, Bank Nifty एक्सपायरी था, इसीलिए कुछ काम नहीं हो पाया। तो डिस्कशन करते हैं कल का मार्केट यानी Friday का मार्केट में Nifty और Bank Nifty कैसे चलेगा, उसके लिए हम लोग रणनीति तैयार करते हैं। आज अगर आप Nifty और Bank Nifty के ऊपर देखोगे, ऐसा एक टेक्निकल उलझन के साथ ये Nifty Bank Nifty क्लोज हुआ है। बड़ा बड़ा टेक्निकल एनालिसिस अभी कोई एक ठोस डिसीजन में नहीं पहुंच पा रहे हैं। प्रॉब्लम हो रहा है Nifty का दिशा ऊपर की तरफ होगा या नीचे की तरफ होगा। बहुत मेहनत करने के बाद मैं दो लेवल निकाला हूं। एक यहाँ पे देखिए, एक 9150 और ऊपर का लेवल तो बहुत बड़ा है। तो आपको कल क्या करना पड़ेगा, कल Nifty में कोई सेलिंग नहीं है फ्रेंड्स, ओनली Nifty में आपको बाइंग करना पड़ेगा। कैसे बाइंग करना पड़ेगा, कल अगर Nifty गैप डाउन होता है यानी फर्स्ट 15 मिनट के अंदर ये लेवल को आता है, 9150 के अंदर आता है, आके एक बार 9001 अंदर आ, याद रखिए दोस्त, Nifty 9150 के ऊपर आ, अंदर आके फिर से बाउंस बैक करता है उसके ऊपर। याद रखिए टेक्निक, कैसे बाउंस बैक करेगा, एक ग्रीन कलर कैंडल के साथ बाउंस बैक करना चाहिए Nifty को। याद है, ऐसे ही सिनारियो, एग्जैक्ट सिनारियो बनना चाहिए। Nifty आज 9200 से क्लोज हुआ है, 9200 से नीचे यानी 50 पॉइंट नीचे आने के बाद, ये जोन को आने के बाद यानी 9150 के नीचे आने के बाद अगर ऊपर की तरफ एक ग्रीन कलर कैंडल दे के 9150 के ऊपर क्लोज होता है तो आपको बाय करना पड़ेगा। यहां से 9400 का टारगेट है। तो यहाँ से 300 पॉइंट का टारगेट के साथ आप जा सकते हो। क्लियर है फ्रेंड्स? 9100 के ऊपर आपको बाय करना पड़ेगा। एक बार उसको टच करके ऊपर की तरफ प्राइस क्लोज होता है, आपको बाय करना पड़ेगा। तो Nifty का टारगेट 9400, यहाँ से करीबन 350 पॉइंट Nifty ऊपर जाएगा। मगर ये नीचे आएगा कि नहीं आएगा मेरे को पता नहीं, कि आपको पता नहीं। Nifty कल ऐसे भी हो सकता है, गैप डाउन नहीं होके गैप अप भी हो सकता है। अगर Nifty गैप अप हुआ कहां पे, आज का जो हाई बनाया two nine thousand two hundred seventy five, अगर Nifty कल गैप अप होके 9275 के ऊपर क्लोज होता है एक ग्रीन कलर कैंडल के साथ, आपको बाय करना पड़ेगा। तो आपका टारगेट होगा 9400। दोस्त आपको मैं बता दिया है, दो लेवल है आपके लिए। एक बार Nifty अगर गैप डाउन होता है 9150 के अंदर, फिर एक बार 9150 के ऊपर क्लोज होता है, आपको बाय करना पड़ेगा 9400 का टारगेट लेके। अदरवाइज Nifty आज का जो उसका जो हाई है आज का 9275, उसके ऊपर गैप अप होता है कल का मार्केट में, तो आपको बाय करना पड़ेगा 9400 उसका टारगेट। कोई सेलिंग Nifty में नहीं है। क्लियर है फ्रेंड्स Nifty में? चलिए दोस्त हम लोग Bank Nifty को जाते हैं। Bank Nifty में वही टेक्निकल उलझन के साथ एक सिमेट्रिकल ट्रायंगल के साथ Bank Nifty बंद हुआ है। आपको क्या करना हो पड़ेगा, Bank Nifty का दो लेवल निकल के आ रहा है। एक यहाँ पे देखिए, एक 19,050 और एक 20,150, ये दोनों लेवल आ रहा है Bank Nifty में। तो ये मार्केट एकदम मिडिल में बंद हुआ है, एक टेक्निकल उलझन के साथ सिमेट्रिकल ट्रायंगल करके बना हुआ है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, सिंपल चीज है, इसमें कोई टेक्निकली नहीं है, सिंपल बात है। आज का जो हाई है, कितना आज का high, nine ninety nineteen thousand seven hundred fifty आज का जो हाई है। अगर कल Bank Nifty 19,750 के ऊपर एक ग्रीन कलर कैंडल बना के ऊपर की तरफ जाता है तो फ्रेंड्स आपको क्या करना पड़ेगा, यहां पे बाय करना पड़ेगा। 20,150 आपका टारगेट है। क्लियर है फ्रेंड्स? अगर Bank Nifty कल आज का जो लो है 19,325, उसका नीचे अगर Bank Nifty एक रेड कलर कैंडल के साथ क्लोज होता है, उसका नीचे ओपन ओपनिंग का 15 मिनट के अंदर क्लोज होता है, आपको यहां से सेल करना पड़ेगा। आपका टारगेट होगा 19,050। क्लियर है दोस्त?
यहाँ से आपको इतना का टारगेट मिलेगा ऊपर से, और आपको नीचे से 300 पॉइंट का टारगेट, ऊपर से भी 300 पॉइंट का टारगेट। फिर से बता देता हूं, Bank Nifty अगर आज का हाई ब्रेक करता है तो आपको बाय करना पड़ेगा, ऊपर को 300 पॉइंट का टारगेट है। अगर Bank Nifty आज का लो यानी 19,325 के नीचे क्लोज होता है फास्ट 15 मिनट में, तो आपको सेल करना पड़ेगा, 19,050 का आपका टारगेट होगा। क्लियर है दोस्त? ये हो गया टारगेट। अगर आप कोई सेकंड ट्रेड लेना चाहते हो, एक अच्छा अपॉर्चुनिटी आपको मिलेगा। ये 19,050 मानी 19,050 के अंदर आने के बाद, पहला टारगेट हिट होने के बाद अगर ग्रीन कलर कैंडल करके इसके ऊपर फिर से जाता है, आप एक दूसरा ट्रेड भी ले सकते हो। फास्ट जो सेलिंग ट्रेड मिलेगा आपको, उसका टारगेट बुक करके एक बाइंग ट्रेड में बैठ सकते हो। क्लियर है फ्रेंड्स? दो तरीका का ट्रेड मैं आपको बता दिया। आप उसको एक बार में अगर समझ में नहीं आता मैं जो बोल रहा हूं, आप दो बार सु-, सुनोगे, तीसरा बार वो वीडियो को सुनोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। ये जो टेक्निकल मैं आपको बताया, ये चीज एकदम 100% टेक्निकल है, उसी से और कोई चीज आपको कोई रिसर्चर, कोई एनालिसिस्ट बता नहीं पाएगा। यही ही चीज आज का जो टेक्निकल रुझान है Bank Nifty में, वही चीज सब आपको बताएंगे। क्लियर है फ्रेंड? समझ में नहीं आता है तो दूसरा बार ये वीडियो को देखो। दोस्त, मैं बहुत मेहनत करके आपके लिए ये वीडियो बना रहा हूं। आप तो वीडियो को क्लिक किया, जो मैं बताया आप देख लिया, उसको पेपर ट्रेड करके जो भी लेबल होगा आप उसमें काम करते हो। दोस्त, मेरे चैनल को थोड़ा आपका फ्रेंड्स के पास शेयर करिए और अच्छा लगेगा आपका फ्रेंड्स को, उसका भी काम बन जाएगा, आपका भी काम बन जाएगा। तो मेरा चैनल को एक बार लाइक करिए, सब्सक्राइब भी करिए, तो मेरे को बहुत खुशी लगेगा। दोस्त, विदा लेने के पहले एक छोटा सा डिस्क्लेमर, जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ, this is education information purpose only. Before taking trade और investment please take advice your financial advisor. Okay दोस्त, मैं कोई टिप्स प्रोवाइडर नहीं हूं कि आपको टिप्स दे रहा हूं। मैं एक टेक्निकल एनालिसिस के तरफ से आपको एक एजुकेशन प्रोवाइड करता हूं। आपका मर्जी, आप ट्रेड लेना है तो लीजिए, नहीं लेना है तो पेपर ट्रेड करिए। मैं आपको कोई ट्रेड लेने का सलाह नहीं दे रहा। ठीक है फ्रेंड्स, मैं आप लोग से विदा लेता हूं। उम्मीद करता हूं कल का मार्केट आपको अच्छा से मुनाफा देगा।